हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे Electronic Spreadsheet unit four for class ninth. चलिए शुरू करते हैं। ठीक है, चलिए इसके इंट्रोडक्शन में ये क्या कह रहे हैं वो हम पढ़ते हैं। इन आवर डेली लाइफ, ठीक है, हमारी जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में एट और एट आवर वर्क प्लेस, जो हम जहाँ पे हम काम कर रहे हैं, we have to perform various calculation. ठीक है, हमें वहाँ पे कई तरह की हमें कैलकुलेशन करनी पड़ती है। Various methods are use to depending on the nature of calculation. उसमें कई सारे मेथड का यूज़ करना पड़ता है depending on the nature of calculation, मतलब किस तरीके में कैलकुलेशन करनी है, साइंटिफिक है, स्टैटिक्स है या मैथमेटिकल है। <clears throat> वी यूज़ आवर फिंगर्स और mental calculation to perform simple calculation and use a calculator for longer. मतलब इसमें ये कह रहे हैं कि या तो हमें अपने फिंगर्स पे कुछ कैलकुलेशन करनी पड़ती है, कुछ मेंटल कैलकुलेशन करनी पड़ती है, और कुछ हमें अपना जो कैलकुलेटर है उसका यूज़ करते हैं, कोई लंबी कैलकुलेशन हो हमें कैलकुलेटर का इस्तेमाल करना पड़ता है। In science and engineering scientific calculator are use to perform a various complex calculation. ठीक है, अब जो साइंटिफिक कैलकुलेशन होगी या फिर इंजीनियरिंग कैलकुलेशन होगी वो इतनी आसान तो होगी नहीं, थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स होगी। उस पर्पज से भी हमें जो कैलकुलेटर है या फिर जो भी हमारा सॉफ्टवेयर है उसका हमें यूज़ करना पड़ता है। Spreadsheet application is a tool which is use to perform all kind of calculation easily and accurately. ठीक है, इसी तरह में क्या है, Spreadsheet हमारा एक सॉफ्टवेयर है, उसकी हेल्प से हम क्या करते हैं, कैलकुलेशन परफॉर्म करते हैं, जिससे हमारा जो काम है हमारा ईजी हो जाता है और एक्यूरेटली होता है। एक्यूरेटली मतलब हंड्रेड परसेंट करेक्ट। अगर मान लो सपोज को हमने एंटर ही जो, जो डाटा है हमने गलत एंटर करा है तो हमारा आउटपुट भी गलत ही आएगा। अगर हमने डाटा सही एंटर करा है तो आउटपुट हमारा सही आएगा। इन आवर चाइल्डहुड, ठीक है, भी कह रहे हैं जब हम बचपन में अपना, अपना खेलते कूदते थे, you, you might have to use a special notebook with small cells marked with rows and column. ठीक है, जब हम छोटे थे फर्स्ट या सेकंड या थर्ड क्लास में, तो हमें एक हमारी नोटबुक आती थी जिसमें छोटे छोटे बॉक्सेस बने होते थे, रोज और कॉलम्स होते थे, उसमें हम अपनी कैलकुलेशन परफॉर्म करते थे, जैसे मल्टीप्लिकेशन हो गया, एडिशन, सब्सट्रैक्शन, डिवाइड, इस तरह से। Spreadsheet is a longer sheet of rows and column. ठीक है, हमारी Spreadsheet जो हमारा सॉफ्टवेयर है उसमें क्या होती है, रोज और कॉलम्स होती हैं। On the computer screen to do data analysis. ठीक है, उसमें क्या करते हैं, डाटा का एनालिसिस करते हैं। एनालिसिस मतलब जैसे एक क्लास में फिफ्टी स्टूडेंट्स, और फिफ्टी स्टूडेंट में से कौन से बच्चे हैं जिनकी जो पढ़ाई में बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं, जिनकी रैंक बहुत अच्छी आती है, तो इस तरह से एनालिसिस करना। कुछ बच्चे हैं जो पढ़ाई में थोड़े से वीक हैं, उनका भी एनालिसिस होता है कि भी ये बच्चे वीक हैं तो क्या कारण है, ये पढ़ते नहीं हैं। ठीक है, जो भी चीज़ें होती हैं उनको बोलते हैं डाटा एनालिसिस बोला जाता है। In other words, a spreadsheet is a grid which interactively manage and organize the data in rows and column. ठीक है, जो Spreadsheet क्या है, हमारे ग्रिड है। ग्रिड मतलब एक जाल है, उसमें होता है क्या है, मैनेज करते हैं, ऑर्गेनाइज करते हैं अपने डाटा को। डाटा मतलब इंफॉर्मेशन।
It is also called electronic spreadsheet, ठीक है, इसको हम Electronic Spreadsheet Spreadsheet भी बोलते हैं, या Spreadsheet भी बोलते हैं, या फिर एम एस एक्सेल बोलते हैं, या फिर कैल्सी भी बोलते हैं, ठीक है। ये नाम है जिसका सबका मतलब एक ही है। It is use to it is use for managing financial and accounting documents का काम क्या होता है? फाइनेंशियल या फिर अकाउंटिंग जो डॉक्यूमेंट्स है उसको मैनेज करते हैं। Creating data reports and generating invoices, ठीक है, इसमें हम डाटा रिपोर्ट्स बनाते हैं और अपने जो इनवॉइसेस है वो हम क्रिएट करते हैं या फिर जनरेट करते हैं। इनवॉइस मतलब बिल। डाटा एनालिसिस करते हैं for scientific and statistical research and for doing variety of calculation on data, ठीक है, मतलब कई तरह की कैलकुलेशन करते हैं हमने डाटा पे। स्प्रेड।